हेलो डियर लर्नर्स, आप सभी का वेलकम है आपके अपने प्यारे से परिवार english with pushpendra sir में। मैं पुष्पेंद्र आप सभी का हार्टली वेलकम करता हूं। और आज बंधु शुरुआत करने वाले हैं idioms and phrases की। idioms and phrases जिनको आप लोकोक्तियाँ या मुहावरे कहते हैं, आपके एग्जाम में अक्सर देखने को मिलते हैं। और ख़ास तौर से ऐसे इडियम्स भी देखने को मिलते हैं जिनसे आप बहुत ज़्यादा फैमिलियर नहीं होते हैं। तो रीज़न एक ही होता है आपका, एक ज़्यादातर स्टूडेंट का एक ही डाउट रहता है कि सर ऐसे इडियम्स हमें मिले जो हम पढ़े, हमारे पढ़े हुए नहीं थे। तो उनके लिए एक समस्या है, इस प्रॉब्लम का केवल एक ही सोल्यूशन है कि आप जब ज़्यादा नंबर ऑफ इडियम्स ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करेंगे तभी उसको कैटर कर पाएंगे। अब ले दे करके अगर दो चार सौ पाँच सौ इडियम पढ़ेंगे तो उससे प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट नहीं होने वाली है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, बेसिकली यहाँ पर इडियम्स को डील करने वाले हैं। यहाँ पर टॉप मोस्ट 1000 इडियम्स को डिस्कस करने वाले हैं। जो 1000 इडियम डिस्कस करेंगे उनके माध्यम से बहुत सारे इडियम रिलेट करके मैं आपको बताता चलूँगा। तो ये जो सीरीज है ये नियर अबाउट 200, 2000 प्लस की सीरीज बनने वाली है आपकी, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। बाकी डिपेंड करता है आप किस लेवल तक सपोर्ट करते हैं, बहुत कुछ उस बात पर भी डिपेंड करता है। अगर आपका सपोर्ट बहुत अच्छा है तो आपको ये सीरीज और आगे कंटिन्यू मिलेगी। चलिए तो फिलहाल स्टार्ट करते हैं। पहला इडियम अगर आप देखेंगे तो that is rank and file. Rank and, rank and file का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जो कॉमन पीपल है, कॉमन मैन है, ठीक है, मैंगो मैन जिसको बोलते हो ना, मैंगो मैन आम आदमी है ना, अ मैन ऑफ स्ट्रीट जिसको बोलते हो। तो रैंक एंड फाइल इसी तरीके के लोगों को दर्शाता है। रैंक एंड फाइल का मतलब होता है पीपल ऑफ ऑर्डिनरी पीपल, आप सीधे कह सकते हो, है ना, या फिर आप कह सकते हो मंडन पीपल, जो साधारण लोग हैं, साधारण श्रेणी के लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा हायर लेवल पर नहीं है, उनको हम लोग बोलते हैं रैंक एंड फाइल। लेकिन बंधु एक बात ध्यान देना, एक इडियम आता है आपका a man, a man, a man of the street या इन द स्ट्रीट, है ना, a man in the street. तो इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है कैसा, ऑर्डिनरी पीपल, है ना, जो आम आदमी है जिसको आप बोलते हो कॉमन पर्सन, आप ये कह सकते हो कॉमन पर्सन, है ना, जिसको आप क्या कहते हो, मैंगो मैन कहते हो, है ना। तो थोड़ा सा रिलेट करेंगे तो बेहतर होगा, इडियम्स मल्टीपल में होंगे, याद करने में आपको आसानी होगी, मेमोराइज करने में आसानी होगी। और बंधु अगर मेरे इन सेशंस को देख रहे हैं तो आपसे बस एक ही हम्बल रिक्वेस्ट है, आपको रटना नहीं है किसी चीज़ को। रटना, अ, वोकैब में सोल्यूशन नहीं होता है, वोकैब का सोल्यूशन होता है कि आप डेली बेसिस पर उसको पढ़ें, बस सिर्फ पढ़ें और कुछ नहीं करना है। There is, uh, no other alternative, इसका कोई अल्टरनेटिव है ही नहीं वोकैब का।
आप रटेंगे, रटने से नहीं याद होती है, डेली बेसिस पर रिकॉल करिए। एक बार पढ़ लिया आपने, बस रिकॉल करते चले जा रहे हैं, सब क्लियर होता जाएगा। तो ये क्लियर हो गया आपका ईडियम, एक और मिल गया आपको। एक ईडियम और आता है डाउन एंड आउट, एक ईडियम और आता है down and out. Down and out का क्या मीनिंग होता है बंधु? डाउन एंड आउट का मतलब होता है जो लोग बहुत ही ज़्यादा पुअर हैं, डाउन ट्रोडन हैं, उनको उस तरीके के लोगों को जस्टिफाई करने के लिए हम एक ईडियम लेते हैं, that is down and out, है ना। तो डाउन एंड आउट का मतलब होता है वेरी पुअर, है ना, वेरी पुअर ये कह सकते हो, या फिर ये कह सकते हो कि ऐसे लोग जिनके पास रिसोर्सेज का अभाव है, चीज़ें नहीं है, अभावग्रस्त हैं, है ना, मतलब उनके पास रिसोर्सेज की बहुत कमी है, ऐसे लोग क्या कहलाते हैं, डाउन एंड आउट कहलाते हैं, है ना। जो समाज में बहुत ही गरीब है, निम्न वर्ग के हैं, उनके लिए आप यूज करते हो डाउन एंड आउट। तो बेसिकली हमने तीन ईडियम पढ़े हैं, rank and file, a man in the street और डाउन एंड आउट। तो याद रखिएगा इन तीनों इडियम्स को, ठीक है। चलिए तो फिलहाल इसका मीनिंग देख लेते हैं। रैंक एंड फाइल का मतलब क्या होता है, ordinary people. Rank and file का मतलब होता है ऑर्डिनरी पीपल, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि जो गवर्नमेंट है वो बहुत कुछ डिपेंड करती है रैंक एंड फाइल पर, है ना। एवरी गवर्नमेंट इज डिपेंडेंट, है ना, ऑन रैंक एंड फाइल, है ना। ये जो सरकारें बनती है रैंक एंड फाइल ही बनाते हैं। रैंक एंड फाइल का मतलब ऑर्डिनरी पीपल ही बनाते हैं, मैंगो मैन ही बनाते हैं, है ना। चलिए क्लियर है, आइए बढ़ते हैं सेकंड ईडियम की तरफ। By fits and starts. By fits and starts का मतलब होता है जो काम आप इरेगुलर तरीके से करते हो, है ना, जिसमें नियमितता नहीं है, कंटिन्यूटी नहीं है, है ना, जिसको आप, जिसमें आप कंसिस्टेंट नहीं है, ठीक है। जैसे आप दो दिन पढ़ते हो, तीन दिन ब्रेक लेते हो, है ना, तो ये क्या है, ये आप बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स तरीके से पढ़ रहे हो। जैसे आजकल के युवा की सबसे बड़ी समस्या क्या है कि वो दो दिन तो जोश जोश में पढ़ता है, उसने संदीप माहेश्वरी का शो देखा और इस तरीके से गजब का मोटिवेशन मोटिवेशन की हवा भर गई उसके अंदर, और दो दिन वो ज़बरदस्त तरीके से पढ़ता है और दो दिन इतना ज़्यादा पढ़ लेता है कि अगले तीन दिन ख़राब हो जाता है उसके, है। फिर कहीं का मोटिवेशन देखेगा, फिर हवा भरेगी, फिर हवा, तो ये सिस्टम चलता रहता है, है ना। तो आपको ये नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको डेली बेसिस पर बड़े छोटे-छोटे टारगेट सेट करिए, पढ़िए। बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स तरीके से आपको नहीं पढ़ना है, इरेगुलर तरीके से नहीं पढ़ना है, आपको रेगुलर तरीके से पढ़ना है, ठीक है। तो बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स याद कैसे करेंगे, देखो फिट्स मतलब होता है दौरे पढ़ना, है ना, जिसको जैसे बोलते हो आप एक तरीके से क्या कहा जाए कि अनकॉन्शियसनेस आ जाना, है ना। तो किसी को अनकॉन्शियसनेस आ गया फिर स्टार्ट हो रहा है, है ना, तो इसका मतलब काम रुक गया फिर स्टार्ट हुआ, काम रुका फिर स्टार्ट हुआ। इसका मतलब है कोई काम जो निरंतर नहीं चल रहा है, एक कॉन्टीन्यूअस वे पर नहीं चल रहा है, उसके लिए बोलते हैं क्या, by fits and starts. Occasionally कह सकते हो आप, है ना, या फिर इरेगुलरली कह सकते हो। सबसे अच्छा वर्ड यही है आपका, इररेगुलरली, है ना, अनियमित तरीके से, इसी को बोलते हो। एक और अच्छा वर्ड लिख लेते हैं इसके लिए, इसी के लिए वर्ड यूज करते हो स्पोरेडिक। क्या वर्ड यूज करते हो? स्पोरेडिक, है ना। तो एक वर्ड ये याद रखिएगा, स्पोरेडिक का मतलब भी होता है अनियमित तरीके से, है ना। जैसे एक वर्ड और आता है स्पेसमोडिक होता है, एक वर्ड और आता है स्पैसमोडिक, स्पैसमोडिक, है ना। इसका मतलब भी क्या होता है? अनियमित तौर पर, है ना। तो ये तीन आपके इडियम्स हो गए फिलहाल। एक ये आपका बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स हो गया, एक आपका स्पैसमोडिक हो गया, दूसरा आपका इस स्पोरेडिक हो गया। इनका मतलब ये होता है अनियमित तौर पर, इनकंसिस्टेंट कह सकते हो इसी को। अगर कहोगे तो एक वर्ड ये कह सकते हो इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट, है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब भी अनियमित तौर पर, है ना। तो ये चार वर्ड बेसिकली आपको यहाँ से याद रखने हैं, है ना। क्लियर है बंधु? नेक्स्ट चलते हैं। तो इसका मीनिंग देख लीजिए क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब in short period, not regularly, है ना। शॉर्ट पीरियड में आप काम कर रहे हो, मतलब रेगुलर तरीके से नहीं, परसिस्टेंट नहीं हो किसी काम को करने के लिए। नेक्स्ट आ वी बिट, अगला जो इडियम है वो कौन सा है आपका? आ वी बिट, है ना। इसका मतलब क्या होता है? इसका मीनिंग होता है आ लिटिल, बहुत थोड़ा। वी बिट, है ना, वी, वी को बी से रिलेट कर सकते हो, बी डबल ई, जो बी होती है मधुमक्खी होती है, उसकी विट, विट को बिट मतलब थोड़ी सी होती है, छोटी सी होती है ना। तो इसका मतलब वेरी लिटिल, कोई चीज़ अमाउंट में बहुत कम है उसके लिए वर्ड यूज करते हैं अब बी विट, है ना। तो इस तरीके की आइडिया केवल पढ़ लोगे तो भी काम चल जाएगा, जरूरी नहीं याद हो। आप अगर उसको देखे भी होगे तो भी आप सबकॉन्शियस माइंड में अगर आपके है तो भी आप उसका मीनिंग निकाल लेंगे, ठीक है। बाकी आप नोट्स बनाते चलिएगा तो बेहतर रहेगा, आप अच्छे तरीके से चीज़ों को ग्रिप कर पाएंगे। आउट ऑफ द वुड, है ना, out of the wood, wood मतलब यहाँ पर वुड्स है, वुड्स मतलब जंगल, जैसे वुड, वुड मतलब होता है लकड़ी, है ना। ऐसे वुड्स का मतलब क्या होता है? जंगल, है ना। तो वैसे यहाँ वुड्स होना चाहिए था। आउट ऑफ द वुड्स, कोई व्यक्ति जंगल में फंसा था और वो उससे बाहर आ गया है, इसका मतलब जंगल में था तब तक वो बहुत ज़्यादा मुसीबत में था, समस्या में था, परेशानी में था, और जैसे वो आउट ऑफ आ गया, आउट ऑफ मतलब बाहर आ गया, तो जैसे वो बाहर आ गया, किससे बाहर आ गया? वुड से, मतलब जंगल से, है ना। इसी तरीके इसका मीनिंग हो गया वो डिफ़िकल्टी से बाहर आ गया, आउट फ्रॉम डिफ़िकल्टी, है ना। तो ये कह सकते हो आप आउट ऑफ द वुड का मतलब हो गया आउट ऑफ फ्रॉम डिफ़िकल्टी, किसी मुसीबत से बाहर आ जाना, किसी कठिनाई से बाहर आ जाना, किसी समस्या से बाहर आ जाना, ये होता है आउट ऑफ द वुड. लेकिन याद रहे बंधु, एक और आता है आपका out of the world, out of the world, एक ये ईडियम आता है आपका आउट ऑफ द वर्ल्ड. इसका मीनिंग क्या होता है? जो संसार से हट करके, जैसे आप कहते हो ना कि हमारे जो प्रभु हैं ना वो लाखों में एक है, है ना। तो ये आप अक्सर बोलते हो कि हमारे जो प्रभु हैं वो लाखों में एक है, जो हमारा बाबू है वो लाखों में एक है, है ना। <laughs> चलिए, तो ये क्या है? ये इसका मतलब होता है मैग्निफिशेंट, क्या होता है? मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट का मतलब क्या होता है? शानदार, है ना। तो इसका मतलब जो सबसे हट करके, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, जो मैग्निफिसेंट है, जो स्प्लेंडेड है, उसको बोलोगे out of the world, out of the world, है ना। तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो आउट ऑफ द वुड का मीनिंग आपका यहाँ पर लिख, लिखा है क्या? Free from difficulties and dangers, मुसीबत से बाहर आ जाना, वही मीनिंग मैं समझा रहा था। तो दो ईडियम एक साथ डिस्कस किए हैं, out of the wood free from difficulty, मुसीबत से बाहर आ जाना, आउट ऑफ द वर्ल्ड इसका मतलब बहुत ही शानदार, बहुत ही स्प्लेंडेड, जो सबसे सुंदर है, है ना, उसको बोलते हैं आप, है। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं, अगले वाले पे। अंडर हिज थंब, है ना। पहले के समय में लोग क्या करते थे? थंब लगाते थे। थंब का मतलब जैसे आज के समय में साइन करते हैं, वैसे क्या करते थे पहले के समय में? थंब लगाते थे, है ना। तो जो थंब लगा रहा है इसका मतलब है उसकी अथॉरिटी है, है ना, उसका अधिकार है, ठीक। तो अंडर द थंब ऑफ, इसका मतलब अंडर द कंट्रोल ऑफ, है ना। समझ आ रही बात? डिस्ट एक डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत जितनी भी चीज़ें आती है वो सभी अंडर द थंब ऑफ किसके होते हैं? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के होती है, है ना। तो ये बात समझ में आ रही होगी। अंडर द थंब ऑफ का मतलब अंडर द कंट्रोल ऑफ, है ना। एक जो पूरे स्टेट का जो सीएम होता है, ठीक है, उसके उसके अंडर में सारी स्टेट की समस्याएं आती है, है ना। तो इसका मतलब अंडर द थंब ऑफ का मतलब है अंडर द कंट्रोल ऑफ, ध्यान रखिएगा। लेकिन एक ईडियम मैं और बताता हूँ आपको, ऑल थंब। ऑल थंब का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है क्लमजीनेस, इसका मतलब होता है क्लमजीनेस, है ना। सभी के सभी अंगूठा छाप हैं, मतलब कोई भी ढंग का आदमी है ही नहीं है। जैसे आप वो मूवी देखते हो ना, माला माल वीकली, है ना, तो कोई पढ़ा लिखा है ही नहीं, सभी के सभी कैसे हैं? निरक्षर है, इलिटरेट है, अशिक्षित है, है ना। केवल एक ही व्यक्ति है वो पढ़ा लिखा है, कौन? परेश रावल, है ना। बाकी सभी जितने हैं वो कैसे इलिटरेट है। तो ऑल थंब है सभी के सभी, इलिटरेट है, ठीक है, क्लमजीनेस है, ये कह सकते हो। तो थंब से दो वर्ड याद रखिएगा, एक अंडर द थंब ऑफ और एक ऑल थंब, है ना। तो यहाँ अंडर द थंब ऑफ का मतलब क्या हो गया? मीनिंग हो गया अंडर द कंट्रोल ऑफ। इसका मीनिंग क्या हो गया बंधु? अंडर हिज थंब मतलब अंडर हिज कंट्रोल, है ना। तो ये बात ध्यान देना, अंडर हिज थंब का मतलब अंडर हिज कंट्रोल। नेक्स्ट चलते हैं बंधु अगले वाले पे, at one's wits end. Wits का मतलब इंटेलिजेंस होता है, विट्स का मतलब होता है इंटेलिजेंस, इंड, इंड मतलब होता है समाप्त हो जाना। जब किसी की इंटेलिजेंस पूरी तरीके से खत्म हो गई, समाप्त हो गई है, काम ही नहीं कर रही है ना, तो उसको बोलते हैं एट वंस विट्स इंड, है ना। मतलब वो व्यक्ति पूरी तरीके से क्या है, कंफ्यूज है, कंफ्यूज्ड है। कहते हैं भाई मेरा तो ब्रेन ही नहीं काम कर रहा है, मैंने तो जैसे खबर सुनी मेरा ब्रेन काम करना बंद कर दिया, है ना। तो ये क्या है, ये इसका मतलब कंफ्यूज्ड हो जाना, कंफ्यूज्ड हो जाना, परप्लेक्स्ड हो जाना, परप्लेक्स्ड हो जाना, है ना, या फिर पजल्ड हो जाना, you can say puzzled, perplexed या फिर पजल्ड, ठीक है। चलिए, तो बात समझ में आ गई होगी। इसको मैं फिर से लिख देता हूँ आपके लिए, शायद मीनिंग ना समझ में आ रही हो तो। तो ये वर्ड है आपका कौन सा, परप्लेक्स्ड। आज थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई है, लाइव क्लास नहीं हो पा रही है, तो थोड़ा सा, अ, चार्जिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो उस वजह से वीडियो बहुत स्टक हो रहा है लाइव सेशन में। तो आज लाइव सेशन से नहीं हो पाए हैं, तो आज आपको रिकॉर्डेड सेशन इसी वजह से प्रोवाइड करें। कल मोस्ट प्रोबेबली आपकी ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। एट वंस विट्स एंड का मतलब क्या है, कंफ्यूज्ड, परप्लेक्स्ड, पजल्ड, है ना। इसी तरीके से देखिएगा एक और आता है आपका एट सी, एक ईडियम आता है आपका एट सी। एट सी का मतलब भी क्या होता है, कंफ्यूज्ड होता है। एट सी, एट सी का मतलब कंफ्यूज्ड होता है, परप्लेक्स्ड होता है, इसका मतलब भी सेम ही है, एट सी, है ना। तो ध्यान रखिएगा एट वंस विट्स एंड और एट सी, दो ईडियम है यहाँ पर। Next, at one's wits end का मतलब क्या है, देखिए तो in a state where one does not know what to do, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, तो वो सिचुएशन है at what, at one's wits end की, है ना, कि बिल्कुल भी ब्रेन काम नहीं कर रहा है। विट्स मतलब इंटेलिजेंस, एंड मतलब ख़त्म हो गई। जब आपके सोचने समझने की शक्ति ख़त्म हो गई है तो उस सिचुएशन में आप क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे, पजल्ड हो जाएंगे, परप्लेक्स्ड हो जाएंगे। Between devil and the deep sea, है ना, between devil and the deep sea, तो क्या होता है, आगे कुआं पीछे खाई, है ना। जैसे मान लो कोई आ, आप ही में से बहुत सारे कॉम्पिटिटर है ना, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, लंबे समय तक की तैयारी करते हैं, सिलेक्शन नहीं हो रहा है, ठीक है, और उसके बाद क्या होता है, शादी का नंबर आ जाता है, उसके बाद मैरिज हो जाती है, इधर से घर वालों का प्रेशर, उधर से मैडम का प्रेशर, दोनों के बीच में यहाँ फंसे हुए हो, है ना, आगे कुआं पीछे खाई है। तो ये क्या है, between devil and the deep sea, दो मुसीबतों के बीच फंसना। देखिए डेविल मतलब राक्षस होता है, डीप सी मतलब समुद्र होता है, तो आगे समुद्र है पीछे राक्षस है, है ना, तो इसका मतलब क्या है, दो मुसीबतों के बीच फंस जाना। तो बिटवीन टू डिफ़िकल्टीज, है ना, डिलेमा वाली सिचुएशन में होना, तो इसको क्या बोलोगे आप, इसको बोलोगे between two dangers, between two danger, इसी को बोलते हैं बिटवीन स्काइला एंड चेरीबिट्स। एक ईडियम और आता है आपका बिटवीन स्काइला एंड चेरीबिट्स, इसका मीनिंग क्या होता है, इसका भी सेम ही मीनिंग है, ठीक है, दो मुसीबतों के बीच होना, बिटवीन स्काइला एंड चेरीबिट्स, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं बंधु अगले वाले पे, बर्न द मिडनाइट ऑयल। इसका मीनिंग क्या है, देखिए पहले के समय में लाइटिंग वाइटिंग तो होती नहीं थी, लोग क्या करते थे, दीपक जलाते थे। तो दीपक जल रहा है, जब तक दीपक जल रहा है तो इसका मतलब तब तक कार्य हो रहा है, है ना।
तो इसका मतलब क्या कहना चाह रहा है, burn the midnight oil, midnight तक ऑयल आप जला रहे हो, है ना, इसका मतलब मिड नाइट तक दीपक जला रहे हो, इसका मतलब है बहुत हाड़ तोड़ मेहनत कर रहे हो, है। पहले के समय में जब बच्चे पढ़ते थे तो वो क्या करते थे, बड़े कलाकार होते थे, है ना, तो वो क्या करते थे कि वो ऑयल जला करके छोड़ दिया उनने, है, और ख़ुद आराम से सो रहे हैं। तो पेरेंट्स बाहर से देख रहे हैं, इसका मतलब बच्चा पढ़ रहा है, अभी लाइट जल रही है, इसका मतलब बच्चा पढ़ रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है, है ना, और जनाब यहाँ आराम से सो रहे हैं, है ना। तो मिड नाइट ऑयल का मतलब समझ में आ गया, देर रात तक काम करना, है ना, इसका मतलब कठिन परिश्रम करना, इसका मीनिंग होता है। तो देखिएगा क्या कह रहा है, इसका मीनिंग हो गया बर्न द मिडनाइट ऑयल मतलब work to work or study hard, देर रात तक पढ़ाई करना, है ना। तो मीनिंग वही है, होपफुली निकाल पाएंगे। कॉल स्पेड आ स्पेड मतलब क्लियर कट बात करना। अक्सर हमसे कहा जाता है कि भाई घुमा फिरा करके बात ना करो, क्लियर कट फ्रैंक बोलने की आदत डालो, है ना। तो call a spade a spade का मतलब होता है टू स्पीक फ्रैंकली। इसका मीनिंग होता है कॉल, कॉल मतलब कहना है, कैसे कहना है, सीधी सीधी बात कहनी है, है ना। तो इसका मतलब to, to, to say frankly, to say frankly, है ना, या फिर टू से स्ट्रेट फॉरवर्ड, आप ये कह सकते हो, straight forward, to say straight forward, है ना। तो इसको क्या बोलते हो, call spade a spade, call a spade a spade, ठीक है। चलिए फिलहाल अगले वाले पे चलते हैं, नेक्स्ट। तो मीनिंग क्लियर हो गया, स्पीक फ्रैंकली एंड डायरेक्टली, सीधी बात करने वाला, है ना, सीधी बात नो बकवास, ऐसा स्टेटमेंट कहने वाला कैसा है, call a spade a spade. Come off with flying colours, अगला ईडियम है come off with flying colours, है ना। तो इसका मतलब क्या है, देखिए फ्लाइंग कलर्स, ठीक है, इसका मतलब सक्सेस को डिनोट करता है ये फ्लाइंग कलर। तो क्या है, बी हाईली सक्सेसफुल, बहुत ज़्यादा सफल हो जाना, बहुत ज़्यादा सफल हो जाना, है ना, बी हाईली सक्सेसफुल। तो बहुत ज़्यादा, हाईली, हाईली मतलब बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाना। आइए अगले वाले वर्ड पे बढ़ते हैं। तो ये क्लियर हो गया, come up with flying colours का मतलब हो गया be highly successful. Next, hoping against hope, hopeless हो जाना। होपिंग अगेंस्ट होप का मीनिंग होता है विदाउट होप, होप का ना होना, है ना। इसका मतलब बहुत ज़्यादा पेसिमिस्टिक हो जाना, ये कह सकते हो आप, बहुत ज़्यादा पेसिमिस्टिक हो जाना, इसका मीनिंग हो जाएगा बहुत ज़्यादा पेसिमिस्टिक हो जाना, होपलेस हो जाना, आप यू कैन से होपलेस, है ना। तो विदाउट होप कह लीजिए या फिर होपलेस कह लीजिए। होपिंग अगेंस्ट होप, ये ईडियम है आपका। होपिंग अगेंस्ट होप, होप के अगेंस्ट होप मतलब पहले से होप नहीं थी और भी होप नहीं है, इसका मतलब होपलेस है, है ना। Next, hit the nail on the head, hit the nail on the head, ठीक समय पर, है ना, नेल को हिट करना, हेड पर नेल को हिट करना, इसका मतलब कोई काम बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर करना। To do any work on the, on the right time, to do any work in the right time, बिल्कुल ठीक समय पर। मीन वाइल कह सकते हो आप, एक शब्द में कहना चाहो तो आप क्या कह सकते हो, मीन वाइल, क्या कह सकते हो, मीन वाइल, है ना। तो ये आप ध्यान रखना है। तो hit the nail on the head, इसका मतलब एट द राइट टाइम, बिल्कुल सही समय पर, है ना, अप्रोप्रिएट टाइम है। समझ आ रही बात? कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं आप, है ना। तो जिस समय मेन मुद्दे की बात चल रही थी उसी समय आ, मेरा मित्र, मेरे मित्र का वह आना हो गया। तो ही hit the nail on the head, है ना, when we are going to discussion, है ना, जब हम लोग पीक पर, डिस्कशन के पीक पर थे उसी समय वो वहाँ पर आ गया। नेक्स्ट आइए, तो इसका मतलब do or say the exact thing, an axe to grind, अपनी कुल्हाड़ी बताना, सेल्फ मोटिव, सेल्फ मैटर को फुलफिल करने की कोशिश करना, है ना। तो ये इसका मीनिंग है। तो सेल्फ मैटर को फुलफिल करने की कोशिश करना या अपनी एक्स बताना, है ना। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है एक्स मतलब कुल्हाड़ी, ग्राइंड मतलब ग्राइंड करना। वैसे इसके पीछे कहानी है, ठीक है, कि एक व्यक्ति जा रहा होता है, दूसरा उससे बोलता है कि भाई ठीक है, तुम जो ये जो एक्स लेकर के जा रहे हो, जो कुल्हाड़ी लेकर के जा रहे हो, ठीक है, इससे कुछ कर नहीं पाओगे, है ना। और वो कहता है नहीं मैं इस, इसको, इसको ग्राइंड करने वाला कोई है नहीं, है ना, इसको कोई ग्राइंड ही नहीं कर सकता, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि बातों में रख दिया, तो ऐसे उसने उसको बातों में रख दिया है। तो वो क्या करता है कि नहीं भाई मैं तो इसको ग्राइंड कर सकता हूँ और बहुत अच्छे तरीके से ग्राइंड कर सकता हूँ, चैलेंज दे देता है वो उसको। तो वो क्या करता है, उसको एक्स देता है ग्राइंड करने के लिए, जैसे ग्राइंड कर देता है वैसे लेकर के वो नौ दो ग्यारह हो जाता है। मतलब वो अपना जो टास्क है वो फुलफिल करा लेता है, अपना खुद का मोटिव फुलफिल कर लेता है। तो एन एक्स टू ग्राइंड का मतलब होता है आप पर्सनल इंटरेस्ट इन मैटर। बाकी एक बात ध्यान देना, एक ईडियम और आता है आपका, यहीं पर समझ लीजिए, गेट एन एक्स, ये आता है गेट एन एक्स, इसका मतलब होता है dismissed from his job, dismissed from his job, dismissed from his job, job से निकाल देना, सर्विस से निकाल देना, ये इसका मीनिंग होता है। तो dismissed someone from job और सर्विस, किसी को उसकी सर्विस से निकाल देना, ये इसका मीनिंग होता है गेट एन एक्स। और इसी को बोलते हैं गेट एन एप्पल, ध्यान देना ये दो तीन ईडियम सेम है, गेट एन एप्पल, या फिर बोलते हैं get the boot, get the boot, और सभी का मीनिंग सेम है बच्चा, इन सभी का मीनिंग सेम है। Get an axe, get the boot, get an apple, इन सभी का मतलब एक ही है, डिसमिस्ड फ्रॉम his job और सर्विस, किसी को उसकी जॉब या सर्विस से निकाल देना क्या कहलाता है, गेट एन एक्स। ठीक है, अगले वाले पे चलते हैं, टू गेट रिड ऑफ, जैसे आपका एक ईडियम और आता है बरी द हैचेट, कुल्हाड़ी से रिलेटेड है, उसको भी नोट कर लीजिएगा, बरी द हैचेट. इसलिए मैं बोल रहा हूँ ना कि जब आप ख़त्म करेंगे तो बहुत सारे ईडियम कर चुके होंगे, है ना, जो ऑलरेडी रिटर्न है वो तो है, उसके अलावा आप कर चुके होंगे। Bury the hatchet, H A T C H E T, bury the hatchet का मतलब होता है to forget the past enmity, forget the past enmity, पुरानी शत्रुता को भुला देना, इनेमिटी, पुरानी शत्रुता को भुला देना, ये क्या है, बरी द हैचेट, है ना। तो ये ध्यान देना, कुल्हाड़ी को दफन कर देना, बरी करने का मतलब दफन कर देना होता है, है ना। तो ये जो हैचेट है ये सिंबल है किसका, ठीक है, लड़ाई का, डिस्प्यूट का, तो उसको बरी कर देना मतलब क्या करना, ठीक है, जो पुरानी शत्रुता है, जैसे कहते हैं ना पुरानी बातों में मिट्टी डालो, वही है। तो get rid of, get rid of मतलब होता है छुटकारा पाना, गेट रिड ऑफ का मतलब होता है छुटकारा पाना, किसी चीज़ से छुटकारा पाना। तो मीनिंग क्या है, डिस्पोज ऑफ कर देना, ये बात ध्यान देना। देखो गेट रिड के साथ प्रीपोजिशन ऑफ लगता है, डिस्पोज के साथ प्रीपोजिशन ऑफ लगता है, ध्यान देना। किसी चीज़ से छुटकारा पा लेना, है ना। डिस्पोज ऑफ करने का मतलब सेल कर देना भी होता है, बेच देना भी होता है, है ना। तो ये बात ध्यान देना। नेक्स्ट चलते हैं, आज का लास्ट ईडियम और डिस्कस करते हैं। आज 15 इडियम ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि अब आपकी क्लास का जो स्केड्यूल है कल वाली क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से अब आपका स्केड्यूल मिलने वाला है, ठीक है, आप किस तरीके से तैयारी करने वाले हैं, प्रॉपर जो वीडियोज मिलने वाले हैं उनका सीक्वेंस क्या रहेगा। एट डैगर्स ड्रॉन, डैगर्स मतलब होता है खंजर, ड्रॉन मतलब होता है खींच देना, है ना, भोग देना, खंजर भोग दिया। खंजर किसको भोगोगे, जो आपका एनिमी होगा, है ना। तो इसका मतलब होता है बिटर एनिमी, बिटर एनिमी, घोर शत्रु जिसको बोलते हो आप। डैगर्स ड्रॉन, बैड ब्लड इसी के लिए यूज करते हो, है ना, जिसके प्रति ब्लड जो है वो कैसा है, बैड है, बहुत बुरा ब्लड है, है ना। इसका मतलब है वो कैसा है, वो बहुत ही ज़्यादा घोर शत्रु है, ओपन एनिमिटी कह सकते हो, घोर शत्रुता, है ना। तो डैगर्स ड्रॉन एक वर्ड है और एक बैड, बैड ब्लड एक वर्ड है, दोनों ध्यान रखिएगा। जैसे जूलिया, वो आपने पढ़ा होगा ब्रूटस, ब्रूटस नाम का करेक्टर होता है, वो क्या करता है, वो खंजर भोग देता है, है ना, खंजर भोग देता है अपने दोस्त यार मित्र के, है ना, जो कि जो मित्र जिस, जिस पर उसको बहुत ज़्यादा विश्वास होता था, है ना। तो डैगर्स ड्रॉन करने का मतलब होता है खंजर भोंकना है। नेक्स्ट, और वो कहता है इट टू ब्रूट, तुम भी ब्रूटस, है ना, इट टू ब्रूट एक बड़ी अच्छी फ्रेज आती है, इट टू ब्रूट मतलब तुम भी ब्रूटस। नेक्स्ट है अगर एट डैगर्स ड्रॉन मतलब, अ, बिटरली हॉस्टाइल। चलिए, तो ये फिलहाल 15 ईडियम थे जो हमें डिस्कस करने थे यहाँ पर। होपफुली आपने एंजॉय किया होगा। बाकी हम लोग इसके आगे वाले सेशन में आपको, अ, इसी के आगे प्रोसीड करेंगे नेक्स्ट सेशन पे। अब आपको कल से क्या करना है, पीडीएफ अभी नहीं मिलेगी, पीडीएफ आपको एक साथ देंगे जब पूरा सेशन कंप्लीट हो जाएगा, 1000 ईडियम्स कंप्लीट हो जाएगा, तब एक साथ पूरी पीडीएफ आपका मिलने वाली है, ठीक है। चलो बंधु लेते हैं इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, थैंक यू क्लास।